मिलेगा तो हम इंसाफ की गुहार उनसे कर रहे हाथ जोड़ के देश का जंडा उपर करके हम बात करें अच्छा की बात में होती है देखे अगर आपको पता होगा यहां कश्मीरी पर्णतों का नरसंगार हुआ है और इनोसन कश्मीरी मुसलमान का इनोसन सिक्स का भी नरसंगार हुआ है हमने सरकार से अपील की थी कुछ दिनों पहले जब मैं टोकन हंगर स्ट्राइक पे एक दिन बैठा था मैंने रिक्वेस्ट किया था कि कमिशन बना के फैक्ट फाइनिंग रिपोर्ट दे तो उस कारण हम आज बैठे हैं और हमने एक और मुद्दा अड़ उठाया है जो ही वो बाशन खतम करेंगे अगर हमारी बात को नजर अंदाज किया गया जो नेशनिस बाते हैं जो देश की इंटेग्रिटी के लिए आप बात करते हैं हम कैई उनने कल अगर आपको याद होगा कल एल जी साब ने कहा कि will not buy peace in Kashmir will establish it उसके basic criteria's होते हैं जो innocent killings हुई है उसमें क्या तकलिफ है कौन सी हम ऐसी बात मांग रहे हैं कौन सी हम कोई तूपान मांग रहे हैं हम तो basic बात कर रहे हैं दूसरा जो scholars है PhD scholars है जो रमसा के teachers को अपॉइंट किया गया फिर इनको निकाला गया यह और हाइकोट के in contrary जबकि मोदी जी ने बजट भी उनके लिए तीन लाग करोर सेंक्शन किया है फिर भी निकालना तो हम आपके माध्यम के थूँ अपील करेंगे LG आफिस से और LG साब से और प्रदामंत्री जी से कि हमारी जो basic demands है कमिशन और हमसा टीचर्स के appointment फोरन इस पे संग्यान ले ताकि लगे कि ग्राउंड पे नया कश्मीर आज हिंदुस्तान का जंडा उपर है तो यही हम चाहते हैं कि उपर ही रहे और कश्मीर जो इनकी ताज है उसको ताज बना के रखे देखे बदमाशों को शराफत से नही जो जिस बाशा मैं समझेगा जिसने उन्होंने तो कतल किये हमने तो सिर्फ बाशा का उल्टा इस्तमाल किया उन्हें तो कतल और गारत कराई एक तो चौरी उपर से सीना जोरी आपको इसलिए क्योंकि आप माइक पे नहीं थे आपको सुनाने के लिए आपकी फोड़ा फोन दूर दूर से है इसलिए